सांवला रंग। बात उन दिनों की है जब हमारी नई नई शादी हुई थी और हम हनीमून के लिए बाहर घूमने गए थे। तभी उनका एक दोस्त मिला। उसने हम दोनों को देखा और तुरंत ये कह दिया कि हमारी जोड़ी अच्छी नहीं है क्योंकि इनका रंग गोरा और मेरा रंग सांवला था। पर हमारे नयन नक्श बहुत तीखे थे और मैं सांवली होकर भी बहुत खूबसूरत लगती थी और मेरे अंदर वो सारे गुण थे जो एक संस्कारी और एक अच्छी बहू में होते हैं। मैं पढ़ी लिखी भी थी और साथ साथ घर के सारे काम काज में भी निपुण थी। ये सारे गुण मेरे में मौजूद थे, जिसको देखकर मेरे ससुराल वालों ने शादी के लिए हाँ कर दी और मैं शादी करके इनके साथ ससुराल चली आई। किसी को हमसे कोई शिकायत नहीं थी। सभी लोग घर में बहुत खुश थे और मुझे बहुत प्यार करते थे क्योंकि उन्हें घर संवारने के लिए बहू चाहिए थी, चाहे रंग गोरा हो या सांवला। क्या फ़र्क पड़ता है, घर में खुशियाँ तो है और मैं सभी लोगों को खुश रखती हूँ। इन सब बातों को लेकर मेरे पति भी खुश थे और इन्हें हमसे कोई गिला शिकवा नहीं था, इसलिए उन्होंने अपने दोस्तों को कह दिया कि हमारी जोड़ी बहुत अच्छी है क्योंकि हमारा रिश्ता गोरे रंग की लड़की से नहीं बल्कि सांवले रंग की लड़की से हुआ है जो सबके दिलों पर राज करती है। ऐसे भी जीवन रंग से नहीं लड़की की खूबसूरती से चलता है। सलाम करती हूँ ऐसे पति को जिसकी इतनी अच्छी सोच है। दोस्तों, आपको कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर न्यू है तो। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। टेक केयर, अपना ख्याल रखिए। Bye bye.